हाई फ्रेंड इस वीडियो हम बात करेंगे साओधी अर्वियन लीक के मैच के बारे में और ये मैच खेला जाएगा दामक FC और अलरायद FC के बीच में दोनों टीम में सा आज के मैच में कौन सी टीम एक सट्रॉंक टीम है और कौन सी टीम एक वीक टीम है इस टोपिक पर डीट हमें कंप्लीट दी जाएंगी बस आफ वीडियो को ध्यान से देखना तो चलिए अब हम इन दोनों टीम की पहले पॉइंट टेबल पर नजर डालते हैं तो गईज दामक FC पॉइंट टेबल में फिलहाल टाइम पर शिक्स पोजिशन पर रहे वहीं पर बात करें अलरायद FC पॉइंट टेबल में 11 पॉजिशन पर तो गईज इन दोन टीमों की जो पॉजिशन है उसमें भी डिफरेंस देखनों को मिलता है तो गईज अब बात आती है कि इन दोनों टीम में से हम किस टीम को आज के मैच में एक सट्रॉंग टीम यानि एक फैवरेट टीम मान चले तो मैच को विन कर लेती है या मैच को ड्रो खेल लेकिन मैच को जल्दी से लोस नहीं करती तो इसलिए मैं दामक एपसी को एक फैवरेट टीम मान के चलता हूं लेकिन हम बात करेंगे जब यह दून टीम आपस में हैट ट्रॉड मैचस केलती है तो किस तरह का परफोर्मेंस इन पॉंट टू गोल पर मैच सकोर कंसीड किया कहना का मतलब जब यह दोनों टीम आपस में खेलती है एक हाई सकोरी मैच देखने को मिलता है और अधिकतर मैचस अब से पहले अलराइद एपसी ने विन किये हैं लेकिन रिसेंटली दो मैचस इन दोनों टीम के बीच में हैट व पर मैचस नहीं किया इस टीम के सामने उन मैचस में गोल सकोर भी किया है तो कहना का मतलब यही है कि दामक और राय जब भी आपस में खेलती है तो एक हाई सकोरी मैच देखने को मिलता है लेकिन हम बात करेंगे इन दोनों टीम का जो करण्ट फोम है जो रिसेंट फोम है उस से 0.7 गोल पर मैं सकूर कंसीड किया तो फिल हल टाइम पकर इस टीम का करन्ट फॉर्म देखा जाए अधिकतर मैच ड्रो खेलती या विन करती लेकर जल्दी से लोस नहीं करती और अटेकिंग परफॉमेंस इस टीम का एवरेज रहा है और डिफेंसी ड्रो खेला नहीं गोल से कवल किया नहीं गोल डिफेंस से कंसीड के और अल वहदा के सामनी टीम 1-0 से जरूर मैच को लोस किये उससे मिकाबला ड़ाला के सामनी टीम 2-0 से विन किये और एक मैच इतिःत के सामने अटेक्न ड्रो traffेलिए तो करन्ट फॉम अगर दामक FC का देखा जाद attacking average रहा है लेकिन defense काफी मजबूत देखनों को मिलता है और आज भी आपको दामक FC defensive performance करते नजर आ सकती है लेकिन हम बात करेंगे अलरायद FC का जो recent form उसका according जो फिलहाल time जो performance है हम एक बार उस पर भी नजर डालते हैं तो guys अलरायद FC currently छे मैच खेलिए एक मैच विन किया है पांच मैच लॉस करें एक attack से 0.8 defense से 2 गोल पर मैच सकोर कंसीड तो फिलहाल time पर इस टीम का performance काफी गंदा है attack से भी और defense से भी और ना ही मैच को विन कर पाती है अब हम बात करें जो पिछला मैच अलरायद FC अल्टावोन के सामने 3-2 से मैच को लॉस कर गई लेकिन 2 गोल इस टीम ने सकोर के लेकिन defense से 3 गोल कंसीड किये बातिन के सामने ये team 2-1 से जरूर विन किये उस मैच में 2 गोल सकोर के लेकिन defense से 1 गोल कंसीड भी किया और उससे पिछला चार मैच इस टीम ने खेले चारो मैच वन साड़ी लोज किये चार मैच में इस टीम ने सिर्फ एक ही गोल सकोर किया वरना हर मैच में गोल कंसीड किया और अटेक से एक भी गोल सकोर नहीं किया तो यहां से बता चलता है अलरायद FC का अटेकिंग परफोर्मेंस और डिफेंसिव परफोर्मेंस काफी गंदा देखनों को मिलता है तो फाइनल गाईज अब बात आती है अब इस मैच का स्कॉर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए तो गई साउस पैल हमने इन दोनों टीम की बहतर परफोर्मेंस रहा इन तीनों फॉर्मेट में तो इस पॉइंटेबल का कोर्डिंग फिलहाल के टाइम पर दामक FC की पोजिशन काफी सेफ है और अलरायद FC की पोजिशन काफी डाउन है हैट्वेड में रिसेंटली दो मैच दामक FC ने विन की इस टीम के सामने और जब भी इस टीम के सामने खेलिए अधिकतर मैचस में गोल सकॉर भी किया है लेकिन ओवराल अगर देखा जाए तो अलरायद FC का परफॉमेंस हैट्वेड में बहतर रहा है लेकिन करंट फॉर्म का अकोर्डिंग देखा जाए दामक FC का अटेकिंग परफॉमेंस तो एवरेज लेकिन डिफेंस काफी मजबूत है और अलरायद FC का परफॉमेंस अटेक भी डाउन है और defense भी आपको गंदा देखने को मिलेगा तो तीनो format में आपको दामक FC ही एक सट्रॉंग टीम देखने को मिलेगी तो इसी लिए मैं दामक FC के फैवरेट टीमान के चलता हूँ तो final guys अब बात आती है अब इस match में कितना goal होने चाहिए और इस match का score line prediction क्या होने चाहिए और कौन सी टीम विन करने चाहिए तो मेरे according इस match में आपको एक लोज सकोरी मैच देखने मिलेगा और एक ही गोल कर एक ही गोल आएगा मुझे लगदा कि एक ही गोल आएगा और साइद इस match में रायद गोल ना कर पाए मैंने अपने इस match के score line prediction रखा है one zero और one zero prediction का अनुसार ही हम आपने dream । भाट करें है इन दोगोंट के प्लेर के वारे की इस player कितना गोल और कितना असिस्ट की है अभी तक हम नीश वीडियों बात कि इस match को कौन सी टीम विन करेगी और कितना गोल सकोर करेगी लेकिन आज के मैंज में कौन कौन से important player रहेंगे जो हमारी team में होने चाहिए उनके बारा मैं आपको details में information दोंगा आप video को complete देखना और हाँ दोस्त अगर आप channel पर नए होना है तो channel को subscribe जरूर करना क्योंकि इसी परकार की video information football में आपको इस YouTube channel पर continue मिलते रहेगी बात करते हैं मुद्य के player राइस कि क्योंक एस player और कितना रतुप फिर नजर डालते हैं यहां posição कि ते मैच में वहाना होना चाहिए फिर यहां से डॉटे डिसलवा है जिसने इस टीम के लिए तीन गोल सकोर के तो हम इन प्लियर्स को भी ले कर चलेंगे फिर यहां से एंड टो लिख है जिसने एक गोल दो गोल सकोर के लेकिन एक गोल पैनल टीम किया तो इस टीम की तरफ से पैनल टेकर में और आ प्लेयर दिए तो असिस्त निकालते हैं हिलेल शौदाने ने एक असिस्त निकाला है और यहां से मन्सूर हमजी प्रिवीस इस ने काफ़ अच्छा पर्फमेस्ट के role is steam के लिए बाक़ जितना और भी प्यूंट से उनका स्क्रीन रख़्ड अप ले सकते हो लेकिन टॉ ठीम के तरब से आप ने हैं अब अब यहोट देखले इस एक उतना टीम है उसके पराद सो कौन सांका कितना आ होना चाहिए फिर यहां से मिट रिटा है जिसने इस टीम के लिए तीन गोल सकोर के आई थिंग यह एक इंपोर्टेंट प्लेयर जो कि डिफेंसी वर्क अच्छा पहासा कर लेता तो इनको लेकर चलेंगे जूलियो टावारेस अगर खेलेगा तो हम इनको टीम करेंगे वरना ड्रॉब करेंगे यहां से मुहमंद फुजयर और मौहमंद सलीम दोनों प्लेयर्स ने एवरेज परफोर्मेंस किया है लेकिन इस सीजन में मौहमंद फुजयर ने ुजरी का लिए का आइला तो यह पिलियर्स आपको बारबार देखने मिलेंगे और इनढल के अनुसार है यह हम अपनी ममने टीम मनAYंगे डृгор果 यहां है किया हां करन्ट फॉर्म को देखते हुए हमने इस मैच का प्रेडिक्षन वण जीरो रखा है और वन जीरो का प्रेडिक्षन का अनुसार ही हम अपनी टीम मनाएंगे ड्रीम पर और इसी प्रेडिक्षन को नुसार कौणफ से important player हमार टीम होने चाहिए उन पर हम आपके लिए फोकस कराते हैं ओके तो चलिए टीम पर नज़र डालते हैं दोस्त चैनल पर नए होने तो चैनल को सब्सक्राइब करें जरूर रखना तो गोल की पर सेक्शन से अगर बात की जाए तो मैं आपके लिए पहले बता दूँँ द प्लियर को वाइस कैप्टन देना और कौन-कौन से हमारे टीम में ग्यारे प्लियर्स रहेंगे उनके बारे मैं आपको डीटियल्स में इनफोर्मसन दूँगा तो गोल कीपर आपके पास ऑप्सेंस दो हैं आप यहां से जैगबा और लंग इन दोनों में से किसको भी कर सकत है तो हम मुहमन सलीम को पिक करते हैं क्यों कि इसने इसने गोल में भी और असिस में भी कंट्रिबूशन लिया है तो इनको हम लेकर चलेंगे ही चलेंगे फारक चपई जो कि डिफेंसिव पॉइंट अच्छा देता पलस असिस पोटेंसल हाई है इन्हें ग्रांड लीग में कैप्टन वाइस के अपने आराम से बना सकते हो अल अमर को पिक करेंगे होशन को भी पिक करेंगे क्यों कि दामक एपसी के तरफ से यह डिफेंसिव पर्फोर्मेंस आपको अच्छा करते नजर आ सकते हैं फिर आपके सामने इल नाखील है और यहां से बैदराने है आप इन अच्छिव नहीं कर सकते हैं मौहमंद फुजर का बिल में नहीं होंगे अब यहां से बसते हैं इनको लाइनफ के बात देखा जाएगा वरना चानसे तो बहुत ही कम एंगे इन प्लेयर के खेलने के अगर कोई भी प्लेयर के खेलता तो पोजिशन का अनुसार और लाइना को हिसाब सब को टीम में पिक करेंगे बलकि सब को ड्रॉप करेंगे बात करें यहां सेंटर फोरवर्ड सेक्शन से तो आपके सामने डॉर्ट है और यहां से मित रिटा और आपको घमेदी जो कि प्रिवीशन घमेदी का परफॉमेंस अच्छा था इस सीजन नहीं है मंसूर हम लेकिन इन दोनों को लाइन अप के बाद देखा जाएगा किसको पिक करना है जूलियन टावारेस यह काबिले तारीफ के लिए और मुझे काफी पसंद है लेकिन वही बात है खेलेगा नहीं खेलेगा बाकि जो ऑप्शन बसते हैं मैं किसी को भी ट्राइब करके नहीं चला ड़िये तो टीम प्रिव दोस्त यह रहीगा लेकिन याद रहें यह वीडियो का आध हार है फाइनल टीम बिल्कुल नहीं है फाइनल टीम लाइन अप आनेग बाद तो लाइन अप आनेगा बार टेलीग्राम चनल पडेट कर दियागी टेलिग्राम चैनल लिंक है इसी कीजिए सब्सक्राइब मिलते हैं ना स्टूडियो में टेक रेंड बाई बाई